हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो हम लोग जैसे कि आप लोगों को पता है टॉपिक कर रहे थे प्रॉफिट एंड लॉस। एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट सिलेबस में अलग से लिखा है, लेकिन ये साथ में ही कंसीडर किया जाता है discount. इसको हम लोग आज करेंगे, मैराथन लेक्चर्स होगा। इसमें एक ही सिंगल लेक्चर में जितनी भी टाइप्स के क्वेश्चन discount पे बन सकते हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ये आप लोगों को SSC, banking exam, UPSC, CSAT, JK, J and K के जो एग्जाम्स होते हैं, हमारे VLW, जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें आपको ये देखने को मिलेगा कंपोनेंट। तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार इस सिलेबस पे नजर हम लोग डाल देते हैं। सिलेबस आप लोग देख सकते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे अभी तक हम लोग इतना ये जो पार्ट है ये कर चुके हैं, discount करेंगे। इसके बाद एक अगला लेक्चर आपको मैराथन लेक्चर ही मिलेगा पार्टनरशिप बिजनेस पे। इस पे भी ज्यादा नहीं है, सिंगल टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। टाइम एंड डिस्टेंस हम लोग कर चुके हैं, टाइम वर्क कर चुके हैं, और अगला टॉपिक परसेंटेज का ही करेंगे। फिर हम लोग रेशियो प्रोपोर्शन से पहले हम लोग रीजनिंग के इस पार्ट पे जाएंगे, इसके तीन कंपोनेंट करेंगे, फिर हम लोग यहाँ पे स्विच करेंगे। ऑलमोस्ट सिलेबस जो है वो हमारा इसका 80% आप लोग मान के चलिए कि खत्म हो चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। वीडियो शुरू करने से पहले आपको दिखा दें Mock Test शेड्यूल। कल ही हम लोगों का आपको इलेक्शन असिस्टेंट और VLW का टेस्ट भी जो है वो मिल चुका है। अब अगला टेस्ट आपका 20 तारीख को होगा, जो कि इलेक्शन असिस्टेंट का Mock Test नंबर 6 होगा। इस टेस्ट का एनालिसिस आप लोगों को मिल चुका है। आप लोगों को Finance अकाउंट असिस्टेंट के 13 टेस्ट का एनालिसिस भी बहुत जल्द मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। वीडियो शुरू करने से पहले आपको कुछ पुराने लेक्चर्स, जो बच्चे पिछले लेक्चर्स नहीं देख के आए हैं प्रॉफिट एंड लॉस के, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपकी एक बार प्लीज पिछले लेक्चर्स देख के आइए ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हो जाए। देखो, हम लोगों ने दो चीजें पढ़ी थी पिछली बार। सबसे पहली चीज हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था जो कि था हमारा फाइनल क्वांटिटी किसके बराबर होती है। फाइनल क्वांटिटी किसके बराबर होती है, हम लोगों ने एक चीज को पढ़ा था, वो होती है हमारी initial quantity into one plus minus loss या फिर gain percent upon hundred raise to power n. ये हम लोगों ने सक्सेसिव एक चेन रिएक्शन, चेन वाले क्वेश्चंस में भी पढ़ा था कि अगर प्रॉफिट होगा तो प्लस कर दीजिएगा, लॉस होगा तो माइनस कर देते हैं हम लोग, और एन है कि कितनी बार ये चीजें हो रही है। यह इसका आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा रोल प्ले होगा। इसके अलावा हम लोगों ने एक चीज को पढ़ा था जो था relation between CP, SP and marked price. ये इसका रोल जो है आज इस लेक्चर में बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। क्या रिलेशन हम लोगों ने पढ़ा था, जब कभी भी कॉस्ट प्राइस की वैल्यू को हम मार्क्ड प्राइस या मार्क्ड अप कर देते हैं तो वो क्या मिलता है हमें, वो हमें मिलता है हमेशा मार्क्ड प्राइस, ठीक है, या एमआरपी जिसको हम लोग कहते हैं। जब कभी भी हम लोग कभी discount देते हैं तो वो हमें क्या चीज ला के देता है, वो हमें ला के देता है सेलिंग प्राइस। और सीपी और एसपी के बीच में रिलेशन हम लोग किससे निकाल सकते हैं, प्रॉफिट और लॉस से। प्रॉफिट कब होगा, जब हमारी एसपी जो है वो सीपी से ज्यादा होगी, और लॉस कब होगा? जब हमारा सीपी जो है एसपी से ज्यादा होगी। अब एक समझने के लिए वापस से आपको एक बार समझा देता हूं। मान लीजिए हम लोगों ने आपके लिए कोई एक कोर्स बनाया, इस कोर्स को बनाने के लिए हम लोगों की टोटल कॉस्ट कितनी थी? हम लोगों की टोटल कॉस्ट मान लीजिए चार सौ रुपये यहाँ पे हम लोगों की लगी, ठीक। हम लोगों ने क्या किया, बहुत आ, इसका एक मार्क प्राइस कर दिया। हमने कहा हम लोगों की मेहनत चार सौ रुपये लगी है, छह सौ रुपये इसकी मार्क्ड अप वैल्यू करके इसकी एमआरपी कर देते हैं एक हजार रुपये। समझ आया? जब आप कभी जाते हैं किसी कोर्स में आप लोग देखते हैं। फिर साथ ही साथ हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने कहा इस पे आप लोगों को पचास परसेंट discount मिल जाएगा, यानी कि आप लोगों को कितना पे करना पड़ेगा, आप लोगों को पे करना पड़ेगा पांच सौ रुपए। इस केस में क्या होगा हम लोगों को, इस केस में हम लोगों को होगा प्रॉफिट, कितने रुपए होगा, ये होगा सौ रुपए, ठीक है। अगर मैं कभी पूछूं कि भैया कितने परसेंट प्रॉफिट हम लोगों को हुआ, प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या था, अब आप लोग साथ साथ में रिपीट कर सकते हैं ये चीज को। प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, एसपी माइनस सीपी अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में हमेशा सीपी ही आएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बच्चे कई बार गलती कर जाते हैं इसमें भी, इनटू हंड्रेड। अब एसपी पांच सौ है, सीपी चार सौ रुपए है, तो प्रॉफिट कितना हुआ सौ, सीपी कितना है यहाँ पे चार सौ इंटू हंड्रेड, ठीक है। यहां तक ये कंसेप्ट क्लियर है। इस तरीके से हम लोग निकालते हैं। मान लीजिए कई बार हम लोग क्या करते हैं, जैसे आप लोगों का कोई स्पेशल ऑफर आ गया, जैसे अभी रिपब्लिक डे का स्पेशल ऑफर आ जाएगा, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बोल देंगे नहीं यार सत्तर परसेंट discount दे देते हैं, ठीक है। इस केस में क्या हो जाएगी, जो आप लोगों की एसपी हो जाएगी वो हो जाएगी तीन सौ रुपए, यानी कि हमें एक चीज चार सौ रुपए में पड़ रही है, हम लोग आपको तीन सौ रुपए में दे रहे हैं वो स्पेशल पीरियड के दौरान। तो उस दौरान हमें क्या होगा, उस दौरान हम लोगों को होगा लॉस। परसेंट निकालना होगा, क्या फॉर्मूला है, चार सौ माइनस तीन सौ, सौ अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में चार सौ ही आएगा, सीपी ही आएगी इंटू हंड्रेड। ये क्या निकाल देंगे हमारा लॉस परसेंट। क्लियर है यहां तक? ये हम लोगों ने एक रिलेशन पढ़ा था और यही पूरा आपका एक चैप्टर जो है इसी से ही निकल जाता है। आप लोगों को ज्यादा फॉर्मूले शॉर्टकट कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा क्वेश्चंस पे चलते हैं। आप लोगों को discount का कंसेप्ट जो है वो अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब आ जाते हैं यहाँ पे। अब ये पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। एक इंसान है, उसने क्या किया, applied to a bill of rupees one lakh, the difference between a discount of forty percent and two successive discounts thirty six percent and four percent. अब क्या कहा गया यहाँ पे, अब हमें यहाँ पे कहा गया है एक आदमी है, उसने अप्लाई किया गया था एक बिल के लिए एक लाख रुपए के। आपको पूछा गया है डिफरेंस बिटवीन, आपको बताना है, एक उसको क्या हुआ, एक उसको चालीस परसेंट का सीधा discount मिल गया, ठीक। और दूसरा क्या था, दूसरे में उसको दो सक्सेसिव discount मिल गए।
अब यहां पे कैसे करेंगे हम लोग, दो सक्सेसिव डिस्काउंट्स अगर निकालने हो कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला सिंपल है। मान लीजिए एक लाख यहां पे लिखा, मैं इसको सौ के साथ अभी ट्रीट करता हूं, इनटू थर्टी सिक्स परसेंट discount है, क्या क्या लिखेंगे यहां पे हम लोग बताओ? One minus discount upon hundred, सीधा हंड्रेड माइनस थर्टी सिक्स कर दो, क्या आएगा? Sixty four upon hundred into क्या आएगा? नाइन्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड। ठीक है, ये क्या निकलेगी? ये निकलेगी सेलिंग प्राइस। ठीक, अभी मैं आपको एक और चीज बताऊंगा, एक, एक सिंपल सा फॉर्मूला आता है सक्सेसिव के लिए, फिलहाल इसको देखते हैं। आप करने का तरीका क्या है, ये कैंसिल आउट हो गया, ये 96 इंटू सिक्सटी फोर कैसे करेंगे, मैंने ये भी सिखाया, मैंने आपको होमवर्क दिया है। सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, छः छः बारह दो चौदह, तीन तीन छः और एक सात, नाइन सिक्स ज़ा नाइन सिक्स ज़ा क्या होता है फिफ्टी फोर और सात सिक्सटी वन, अपॉन में हंड्रेड है, दो के बाद आ गया ये, यानी कि एक discount आपका है सिक्सटी वन पॉइंट फोर फोर, एक आपका discount, ये क्या है, ये एसपी है, सौ रुपये हम लोगों ने लिया था, discount कितना हुआ इसके हिसाब से, हंड्रेड माइनस ये कर दो, ये आपका आ जाएगा discount कितना होगा, ये आपका आ जाएगा यहां से सिक्स फाइव पॉइंट थ्री एट, यानी कि इतना discount आपको मिला टोटल। और एक कितना है चालीस परसेंट, आप चालीस माइनस ये कर दो और फिर आप इसको निकाल दोगे, चालीस माइनस ये करोगे, ये आपका आ जाएगा वन पॉइंट फोर फोर परसेंट जो आपका आ गया टोटल ये। और डिफरेंस पूछा गया है तो इसको डिफरेंस कैसे करेंगे, इंटू हंड्रेड इसके साथ आपको कर सकते हो सीधा मल्टीप्लाई, तो आपका आंसर आ जाएगा जो एक सौ चौदह सौ चालीस आपका सीधा जो है वो आंसर आ जाएगा। लेकिन अब आपको मैं पहले एक फॉर्मूला बताता हूं, कई बार सक्सेसिव discount में आप लोगों को डायरेक्ट ये हेल्प कर देगा। कभी भी अगर आपको दो discount मिले, मान लीजिए जैसे ऊपर गिवन था कितना, ऊपर आपको गिवन था थर्टी सिक्स और फोर परसेंट का। अब कभी आपको मान लीजिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए पी आपका थर्टी सिक्स परसेंट है उसी क्वेश्चन के हिसाब से, और क्यू आपका क्या है फोर परसेंट है। अब एक जनरलाइज फॉर्मूला आता है, इसको आप पी क्यू की जगह ए बी की फॉर्म में याद रखना ज्यादा अच्छा रहेगा, ज्यादा आसान रहेगा। जब कभी भी आपको सक्सेसिव discount पूछा जाएगा, कई बार पेपर में पूछा जाता है कि भैया बताओ सक्सेसिव discount कितना होगा, आपको दो जगहों पे जो है इतना पहले दस परसेंट मिला फिर बीस परसेंट मिला, टोटल वो कितने परसेंट का discount हुआ, वो तीस परसेंट का हुआ नहीं हुआ, वो किस तरीके से निकलता है, फॉर्मूला याद रखना। फॉर्मूला होता है P plus Q minus P Q upon hundred percent. ये बेसिक फॉर्मूला है, यानी कि ये आप इसको याद भी रख सकते हैं, कभी अगर आपका दिमाग काम नहीं करेगा तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं। अब इसी को करके देख लेते हैं, thirty six plus four minus thirty six into four upon hundred, thirty six plus four forty minus छः चार चौबीस, चार तीन बारह और ये अपॉन में ये माइनस कर दो, क्या आएगा थर्टी एट पॉइंट फाइव सिक्स। या तो आप डायरेक्ट ऐसे निकाल सकते हो या तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो, दोनों तरीके से आप लोग इस सक्सेसिव discount के क्वेश्चन को टैकल कर सकते हो। क्लियर है यहां तक?
इसको नोट कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार यूज होता है पेपर में भी। आ, कई बार अगर डायरेक्ट सक्सेसिव discount का नहीं है, अगर आपको सक्सेसिव लॉस का भी पूछा है, दो बार हुआ है, तो आप लोग इस फॉर्मूला में ये पुट कर सकते हो वैल्यू। क्लियर है यहाँ तक ये चीज़? ये फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। अगर आपको दो बार सक्सेसिव discount मिल रहा है, एक बार एक्स परसेंट का, एक बार वाई परसेंट का, फॉर्मूला होता है आपका x plus y minus x y upon hundred percent, यानी कि दोनों का सक्सेसिव discount कितना हुआ। अब कई बार आप लोग जब देखते हैं मार्केट में जाते हैं, वहां पे आपको देखने को मिलता है फिफ्टी परसेंट discount, नीचे साथ में आ जाता है फिफ्टी परसेंट एडिशनल discount. ये क्या हो गया, फिफ्टी परसेंट प्लस फिफ्टी परसेंट, ऐसा तो नहीं है कि चीज आपको फ्री में मिल रही है, वो पचास परसेंट discount के ऊपर पचास परसेंट जो है वो आपको मिल रहा है, यानी कि सक्सेसिव discount के ऊपर आपको मिल रहा है। मान लीजिए यही दो वैल्यूज है, कैसे निकालोगे, फिफ्टी प्लस फिफ्टी माइनस दो सक्सेसिव discount अगर आपको मिल रहे हैं पचास पचास के, into fifty into fifty upon hundred. अब इसको आप अगर फर्दर सॉल्व करोगे आप लोगों को मिल जाएगा फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, पचास प्लस सौ यानी कि पचहत्तर परसेंट। क्लियर है यहां तक? आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। एक क्वेश्चन फिर से ऐसे ही मिलता जुलता, दस परसेंट और तीस परसेंट आपको पूछा गया किसके बराबर में होगा इक्विवेलेंट। दोनों तरीके से कर सकते हैं, इसी फॉर्मूले के अप्रोच से पहले करके देख लेते हैं। दस प्लस तीस माइनस दस इंटू तीस अपॉन हंड्रेड परसेंट, दस और तीस चालीस, ये जीरो कैंसिल आउट, यहां से ये माइनस तीन किसके बराबर हुआ, थर्टी सेवन परसेंट के। क्लियर है, ऑप्शन नंबर डी आंसर। या तो ये फॉर्मूला याद कर लो, अगर नहीं आता ये फॉर्मूला तो मान लो एमआरपी कितनी है सौ रुपए, दस परसेंट discount हुआ नब्बे अपॉन सौ, ये क्या है सत्तर अपॉन सौ, कैंसिल आउट करो इसको, सिक्सटी थ्री आ गई आपकी एसपी, discount यहां से माइनस कर दो थर्टी सेवन। कई बार गलती क्या होती है, बच्चे सिक्सटी थ्री निकालता है, एक आधा ऑप्शन में आपको यहाँ पे सिक्सटी थ्री गिवन होगा, आप सीधा आंसर मार्क कर दोगे, बट वो क्या होगा, वो गलत हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक कंसेप्ट? तो अगर हो सके सक्सेसिव का आएगा तो इसी फॉर्मूले की अप्रोच से इसको करने की कोशिश करना। नेक्स्ट पे आते हैं। अब क्या पूछा गया है, giving two successive discount of sixty percent is equal to the giving one discount. अब यहां पे ये पूछा गया, अब देखो साठ परसेंट के दो discount मिल रहे हैं, ऐसे तो आप लोग बोलोगे ये तो एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा, लेकिन नहीं, पहले सीधा उस फॉर्मूला में रख के देखते हैं क्या होगा। Sixty plus sixty minus sixty into sixty upon hundred, ठीक है, साठ और साठ एक सौ बीस, ये जीरो इससे गया, ये जीरो इससे गया, छह और छह छत्तीस, माइनस कर लो, क्या आएगा, दस, दस में से छह गए चार, यानी कि सीधा एट्टी फोर, पूरा माइनस नहीं किया। इतना कॉन्फिडेंस रखना है कि आप इसको यहां तक अगर सॉल्व कर रहे हो, दस में से छह गए चार, ऑप्शन में एक ही है तो सीधा आंसर मार्क कर सकते हो, बट टाइम आप लोगों के पास काफी रहता है तो आप इसको माइनस भी करके देख सकते हो। सक्सेसिव discount का कंसेप्ट आई होप आपको क्लियर है, और मेजॉरिटी क्वेश्चंस अगर मैं बात करूं पेपर में तो आपको इसी पे पूछे जाते हैं कि दो discount मिले, या फिर आपको कई बार इस तरीके से दे देगा कि सात परसेंट, अठारह परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, तीस परसेंट ऐसे दे देगा और बताएगा बताओ किसमें सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिल रहा है। तो सिंपल कंसेप्ट है, सिंपल फॉर्मूला है, A plus B minus A B upon hundred. ये सक्सेसिव डिस्काउंट के केस में आपको काम आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक शॉपकीपर है, उसने क्या किया, अब यहाँ पे हाँ, अब ये जो है ये सेकंड टाइप आ जाती है इसमें। अभी तो पहली टाइप हम लोग जो डिस्कस कर रहे थे वो आती है हमारी सक्सेसिव डिस्काउंट की, उसके क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया, आई होप आपको क्लियर होंगे। अब दूसरे टाइप क्या आती है, जब कई बार शॉपकीपर जो है वो मार्क्ड अप वैल्यू कर देता है, यानी कि पर कॉस्ट प्राइस के ऊपर प्राइस बढ़ा के एमआरपी बना देता है, फिर उसके बाद डिस्काउंट देगा और आपको पूछेगा कि बताओ भैया लॉस हुआ प्रॉफिट हुआ, एसपी निकालो। जो हमारा रिलेशन था, रिलेशन क्या था वापस एक बारी मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। सीपी पे जब कभी भी मार्क्ड वैल्यू अगर कोई ऐड करता है, मार्क्ड अप करता है, तो क्या बनती है एमआरपी। उस पर डिस्काउंट देगा तो क्या बनता है, उस पर डिस्काउंट दे के बनता है एसपी, और यहां से फिर हम लोग प्रॉफिट या लॉस निकाल सकते हैं। ठीक है, अब जो बोला गया आपको इसी एक रिलेशन में रख के देखना है। एक शॉपकीपर है, उसने अपनी गुड्स को 20% अबव कॉस्ट प्राइस जो है रख दिया। ठीक है, पहली चीज मान लो कितनी कॉस्ट थी, सौ रुपए, 20% उसने मार्क्ड अप वैल्यू करके उसकी वैल्यू क्या कर दी, एक सौ बीस रुपए। ये क्या आ गई हमारी एमआरपी। लेकिन उसके बाद उसने क्या किया, तीस परसेंट डिस्काउंट दे दिया उसको कैश पे, यानी कि डिस्काउंट कितना हो गया तीस परसेंट। अब इस केस में मुझे एक चीज बताओ, इस केस में सिर्फ सिर्फ इस केस की अगर मैं बात करूं तो हमारी फाइनल वैल्यू कौन सी है यहाँ पे जो हम निकालेंगे, बताओ फाइनल वैल्यू क्या होगी? फाइनल वैल्यू होगी एसपी जो हमें निकालनी है। ठीक है, एसपी किसके बराबर होगी, 120 इंटू तीस परसेंट डिस्काउंट को क्या लिखेंगे हम लोग, सत्तर अपॉन सौ। ठीक है, यहां पे यहां तक क्लियर है। अब यहां से हम इसको निकाल सकते हैं, वैल्यू क्या आएगी, क्या आएगी यहां से बताओ। ये कैंसिल हो गया, सात दो चौदह एट्टी फोर, एसपी क्या आ गई चौरासी रुपए में, सौ रुपए में बनाई चौरासी में बेची, कितने परसेंट का लॉस हुआ, सोलह परसेंट का। ऑप्शन है, बिल्कुल है, आंसर मार्क। क्लियर है। ये यहाँ पे इस तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं। एक और क्वेश्चन देखते हैं, आपको और आइडिया हो जाएगा। एग्जामिनर देखो करने का तरीका सेम ही है, करना हम लोगों को इसी तरीके से है, बट एग्जामिनर क्या करता है, कई बार वर्डिंग घुमा देता है, वर्डिंग को कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, तो थोड़ा सा आराम से वर्डिंग एक एक चीज को पढ़ के फिर उसको लिखना। अब क्या कहा गया है, to gain eight percent after allowing a discount of ten percent by what percent cost price should be hiked in the list price. अब क्या बोला गया है, अब ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को, आप लोगों को खुद ही इसका आंसर करना है। होमवर्क दे सकता हूँ बट दूंगा नहीं।
मान लो सौ रुपए की चीज है, वो कितने परसेंट गेन चाहता है? वो चाहता है कि आठ परसेंट भैया मुझे प्रॉफिट हो जाए, यानी कि वो चाहते हैं एक सौ आठ रुपए में मैं इसको बेचूं, ठीक है। लेकिन discount भी वो चाहता है कितने परसेंट का दे दूं मैं, दस परसेंट का। और हमें बोल क्या रहा है निकालने के लिए, हमें बोल रहा है कि भैया कितने प्राइस जो है या कितने परसेंट जो ये है वो हाइक करूं। अब हमें ये निकालने के लिए कह रहे हैं। यहां तक क्लियर है? अब कैसे करेंगे बताओ। अब देखो तरीका क्या है, सिंपल है। ये क्या होगी हमारी, ये होगी हमारी इनिशियल वैल्यू, ठीक है। ये फाइनल वैल्यू आएगी discount के बाद एक सौ आठ रुपए, एमआरपी आ गई हमारी यहां पे, इनटू discount कितना दिया है भाई, दस परसेंट का discount दिया है। क्या लिखेंगे यहां पे, नब्बे अपॉन सौ, ठीक। ये जीरो, ये कैंसिल, ये यहां से गया नाइन वन ज़ा नाइन, बारह। एमआरपी कितनी आ गई हमारे पास, एमआरपी आ गई हमारे पास एक सौ बीस रुपए। अब कितने परसेंट हुआ है हाइक सौ से एक सौ बीस पे, बताओ, बीस परसेंट। क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक ये क्वेश्चन? ये इस तरीके से होगा, ये ये रिलेशन जो है ये आपका हेल्प करेगा, बहुत आसानी से हो जाएगा। बहुत सारे और भी तरीके होते हैं सॉल्व करने के, बहुत सारे शॉर्टकट्स भी बहुत सारे लोग बताते हैं, लेकिन मुझे ये मेथड जो है एक सिंप्लीफाइड वे में आप लोग अप्रोच करोगे। आप लोग अगर कोई शॉर्टकट से तीस सेकंड में निकाल रहा है, आप चालीस सेकंड में इसका आंसर निकालोगे। मैं आपको समझा रहा हूँ तो टाइम लग रहा है, लेकिन क्लियर है यहाँ तक। अब देखो कई बार वर्डिंग ना इस तरीके से कर देता है, बच्चा क्वेश्चन देखता है, बच्चा करता है स्किप, करना ही नहीं है ये हमने। इसको करने का तरीका क्या है, अब क्या बोला गया है, देखो charging thirty percent above the production of production cost, a radio maker puts a label of two eighty six. अब मैं आपको ना एक और तरीके से ये क्वेश्चन सिखाऊंगा करने का, आप लोग अपने इसका ट्रेडिशनल मेथड से भी कर सकते हो, बट मैं आपको एक शॉर्टकट मेथड या फिर एक नया मेथड सिखाऊंगा। देखो क्या कहा गया है, वर्डिंग को समझना। ये परसेंटेज जब मैं आपको चैप्टर करवाऊंगा ना, तब आप लोग इन क्वेश्चंस को वैसे डील करना शुरू कर दोगे। अभी मैंने आपको पढ़ाया नहीं है तो अभी आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, प्रॉब्लम होगी नहीं वैसे। आ, क्या कहा गया है, थर्टी परसेंट क्या कर रहा है यहाँ पे प्रोडक्शन कॉस्ट के अबव कर। अब थर्टी परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो थर्टी परसेंट को मैं ये लिख सकता हूँ थर्टी अपॉन हंड्रेड बेसिक। इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ थ्री अपॉन टेन। मैंने आपको एक चीज सिखाई थी, जो डिनोमिनेटर होता है वो क्या होता है, वो ओरिजिनल प्राइस होती है, यानी कि ये जो दस है ये क्या थी, ये थी कॉस्ट प्राइस। एक चीज समझिएगा, और ये तीन क्या है, ये जो उसने उसके ऊपर यानी कि मार्क्ड वैल्यू जो है तीन करी। अब अगर मेरे को आपको पूछूं कि एमपी कितनी होगी, यानी कि एमआरपी कितनी होगी, मार्क प्राइस कितना होगा, वो तेरह होगा ऑब्वियसली। दस अगर ये है, तीन अगर उसको बढ़ा के कर रहा है तो तेरह होगा। तेरह की वैल्यू यहां पे गिवन है क्या, टू एट्टी सिक्स।
समझ आया कैसे लिखा? देखो इसने क्या कहा, वापस से समझाता हूं एक बार फिर से, ध्यान से समझना, बहुत अच्छी चीज है। अगर आप ये अभी सीख गए परसेंटेज में तो वैसे भी सीखनी तो पड़ेगी, परसेंटेज के क्वेश्चंस आसान हो जाएंगे। तीस परसेंट क्या कहा गया है उसने कि अबव बेचा किस पे, अपनी कॉस्ट प्राइस पे, यानी कि अबव मार्क कर दिया। इसको मैं क्या लिखूंगा, तीस परसेंट को थर्टी अपॉन हंड्रेड यानी कि थ्री अपॉन टेन। आप उसको थर्टी अपॉन हंड्रेड भी लिख सकते हो, बट कैंसिल आउट करके कर दो। अब डिनोमिनेटर क्या आ गई, कॉस्ट प्राइस, यानी कि ओरिजिनल वैल्यू जो थी, और तीन इसने उसको बढ़ा दी, मार्क्ड वैल्यू बढ़ा दी। एमपी कितनी आ गई, मार्क प्राइस कितनी आ गई भैया, तेरह रुपए, लेकिन ये हमें गिवन है दो सौ छियासी रुपए, यानी कि थर्टीन किसके बराबर हो गया ये टू एट्टी सिक्स के। इसको अगर मैं कैंसिल आउट कर दूं, टू से गया और ये भी आपका <clears throat> टू से गया, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू क्या हो गई बाईस रुपए। यहां से सीपी कितनी आ जाएगी, सीपी आ गई भैया दस यूनिट है तो दो सौ बीस रुपए। क्लियर है। अब इसके बाद क्या कहा गया है, but at the time of selling he allows ten percent discount, यानी कि जो दो सौ छियासी की चीज थी दस परसेंट दो सौ छियासी का कितना होगा, देखो टू <coughs> सॉरी ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स क्या हो जाएगा आपका discount. अब ये मत पूछना कैसे निकाला, आपने इसको निकाल के देख लेना। दस परसेंट discount वो देता है, यानी कि इस रेट से इतना कम करके बेच रहा है, क्या आ जाएगा, पंद्रह में से आठ गए सात, सात में से दो गए पांच, टू फिफ्टी सेवन ये क्या आ गई हमारे पास सेलिंग प्राइस। और हमसे सिर्फ इसने पूछा गया गेन कितना होगा। सीपी निकाली है, एसपी निकाली है, माइनस कर दो, क्या आ जाएगी, ये आ जाएगा सात, पांच में से दो गए सैंतीस पॉइंट चार। Same question homework question homework के तहत आप लोग इसको क्या करना, अपने मेथड से दूसरे मेथड से निकालना, बट ये मेथड अगर समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है आपको। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। नेक्स्ट पे आ जाओ। ये हम लोगों ने दो चीजें देखी हैं। अब इस तरीके का ही मार्क्ड वैल्यू का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। The ratio of marked price and cost price of an article is six by five. Marked price और कॉस्ट प्राइस की वैल्यू क्या है रेशियो की, वो गिवन है हमें छह और पांच। अगर पंद्रह परसेंट वो discount दे देता है तो कितना प्रॉफिट होगा। देखो अब यहाँ पे क्या होता है, कई बार छह और पांच में निकालोगे तो कंफ्यूजिंग हो जाता है। मान लो रेशियो ही है ना, रेशियो गिवन है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं गिवन, मैं इसको छह सौ लिख देता हूँ, मैं इसको पांच सौ लिख देता हूँ कैलकुलेशन आसान करने के लिए। मैंने मान लिया कि एमआरपी छह सौ थी, कॉस्ट प्राइस पांच सौ थी। आप इसको छह और पांच लेके भी कर सकते हो, बहुत आसान है। अब बोला क्या गया है कि वो पंद्रह परसेंट discount दे देता है, यानी कि छह सौ रुपये पे पंद्रह परसेंट discount क्या हुआ, एटी फाइव अपॉन हंड्रेड करेंगे हम, तो वो क्या कर देता है, उतने में क्या बेच रहा है, उतने में प्रोडक्ट को आगे बेच रहा है। करो कैंसिल, सिक्स फाइव जा थर्टी सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट और तीन फिफ्टी वन, क्या निकल के आ गई, एसपी निकल के आ गई। अब इससे पूछा है कि भैया कितना प्रॉफिट निकालेगा लेकिन परसेंट में। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या है, एसपी माइनस सीपी, पाँच सौ दस माइनस दस, पाँच सौ दस अपॉन में क्या आएगा, पाँच सौ अपॉन में सीपी ही रहेगा, कैंसिल आउट कर दो दो परसेंट। ठीक है, अब आप इसको पाँच सौ और छह सौ लो, साठ और पचास लो, छह और पांच लो, आंसर आपका दो परसेंट ही आएगा। ठीक है, क्लियर है कंसेप्ट? बहुत बेसिक तरीके से मैंने आपको ये चीजें सिखाई हैं, पेपर में इसी लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, आप लोग इसको आसानी से कर लोगे। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। वैसे तो मैंने होमवर्क देने का सोचा था, बट एक बार इसको मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ, सॉल्व आप लोग करेंगे। A dealer offers a discount of ten percent on the mark price of an article and still makes a profit of twenty percent. ठीक है, अब क्या कहा गया, ध्यान से पढ़ो। और बोला गया है if its mark price is eight hundred then the cost price of an article. ये आ जाती है आपकी टाइप थर्ड। अब इसमें क्या होता है, देखो इसमें ना आपको सारी चीजें इसमें दे दी जाएगी कि हाँ भैया discount इतना था, मार्क प्राइस इतनी थी, प्रॉफिट इतना हुआ, मार्क प्राइस इतना था, बताओ कि प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, कॉस्ट प्राइस होगी, सेलिंग प्राइस होगी, कुछ भी पूछ सकता है, बट उसी रिलेशन में आपको चीजें डालनी है, आपको एक एक चीज निकलती जाएगी, आप इसको निकाल लोगे। क्या कहा गया है, सबसे पहले हमें क्या बोला गया है, एक डीलर है वो दस परसेंट का discount देता है। ये आ गई सीपी, ये आ गई एसपी, ये आ गया आपका एमआरपी, और यही जो आ गया हमारा discount. कितना discount बोला इसने, दस परसेंट का discount दिया, पहली चीज। उसके बाद हमें साथ में उसने बोला कि बीस परसेंट का भैया उसने प्रॉफिट कर लिया। मार्क प्राइस हमें गिवन है आठ सौ, ठीक। अब उसके बाद कॉस्ट प्राइस पूछिए। अब देखो कॉस्ट प्राइस निकालनी है सब, अब यहां से तो आप निकाल लोगे। आठ सौ रुपये क्या है एमआरपी, दस परसेंट क्या है discount. एसपी निकाल सकता हूं, बिल्कुल निकाल सकता हूं। क्या होगा, आठ सौ इंटू नब्बे अपॉन सौ, इसको कैंसिल आउट जब कर दोगे आप लोग क्या आ जाएगा यहाँ पे, सात सौ बीस रुपए में बेची। उसके बावजूद उसने क्या किया, बीस परसेंट का प्रॉफिट। अब एसपी हमारे पास आ चुकी है, एसपी क्या होती है, फाइनल वैल्यू, ठीक है। सात सौ बीस is equal to CP into profit कितना हुआ है बीस परसेंट, एक सौ बीस अपॉन सौ, इसको कैंसिल किया, इसको किया साठ, सीपी आगे भैया छह सौ, कुछ नहीं करना। क्लियर है ये चीजें? एग्जामिनर वर्डिंग बहुत सारी घुमाएगा, आपको बस इसको इसमें एडजस्ट करना है, आप लोग आंसर इसमें निकाल लोगे। क्लियर है यहां तक चीजें? बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पे आ जाओ। A shopkeeper fixes the price of an article thirty percent higher than its actual cost. If he if the sells it at ten percent discount on the market then profit percent. अब देखो सेम क्वेश्चन है, वापस से तीनों मैंने बना दिए। पहली चीज क्या बोली, मान लो जब कुछ गिवन नहीं, सीपी मान लो सौ रुपए, तीस परसेंट क्या कर रहा है, हायर करके बेच रहा है, तीस परसेंट हायर करके बेच रहा है तो कितनी एमआरपी होगी, एक सौ तीस परसेंट। उसके बावजूद वो क्या कह रहा है, ये दस परसेंट discount में बेच रहा है।
अब देखो क्या है, 130 में अगर आप कई बार निकालने बैठोगे, अच्छा 90 करो, देखो 10% क्या हुआ 130 का 13 रुपए, माइनस कर दो सीधा, क्या आ जाएगा 117 रुपए। अब आपसे पूछा कि भैया बताओ, उसने आ, पूछा क्या है, आप then the profit is, profit कितने परसेंट हो गया, 17%। कुछ करने की जरूरत नहीं है, कुछ कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है अगर आपको ये रिलेशन समझ आ गया है तो। क्लियर है यहां तक चीजें? आ जाओ नेक्स्ट पे। The selling and cost price of an article is 3960। अब इसमें हमें क्या किया है, इसमें हमें इसने वैल्यूज दी है, 3600 क्या है सीपी, 3960 क्या है एसपी, और उसके बाद उसने क्या बोला, if twenty percent twelve percent of the discount was given, what is the percentage markup. अब यहां पे देखो क्या पूछा है, अब यहां पे हमें बोला 12% discount, ठीक है, ये निकलेगा, लेकिन वैल्यू ये नहीं पूछी, वैल्यू पूछी है कि भैया कितने परसेंट उसकी जो वैल्यू थी वो मार्कअप हुई है। मार्कअप किसका रिलेशन होता है, सीपी के ऊपर आई है। क्लियर है यहां तक चीजें? अब इसको निकालोगे तो आप लोग आंसर निकाल पाओगे। अब करना कैसे है, अब आप लोग मेरे को बताओ, ठीक है। अब इसको करना कैसे है, 12% इसने मान लीजिए मार्कअप वैल्यू है, 3960 is equal to mark price निकालना है, कितने परसेंट हो गया, 12% का क्या लिखेंगे, 88 अपॉन 100, ठीक है। इसको हम लोग करते हैं इलेवन एट ज़ा इलेवन थ्री सिक्स जीरो, ठीक, आठ से जाएगा ये, आठ चार ज़ा बत्तीस, बत्तीस और ये आ गया आपको फोर्टी फाइव। एम आर पी कितनी आ गई हमारे पास, 4500। क्लियर है। अब पूछा मार्क्ड अप वैल्यू कितनी है, कितने परसेंट ये बढ़ा है यहाँ से, अब ये बताओ कितने परसेंट बढ़ा है, कैसे निकालेंगे बताओ, क्या बताओ जल्दी से आप लोग बताओ। अब ये आपका होमवर्क है, कुछ नहीं करना, 4500 minus thirty six upon thirty six hundred into hundred करके यहाँ से आपको परसेंटेज वैल्यू मिल जाएगी 25%, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। ये परसेंटेज का एक फॉर्मूला आता है। अब यहाँ पे जब पूछा है कि कितने परसेंट बढ़ी है, जब बढ़े की पूछी जाती है तो डिनोमिनेटर में छोटी वैल्यू आती है। ये चलो ये मैं परसेंटेज में आपको बताऊंगा, फिलहाल कंसेप्ट क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है। लास्ट क्वेश्चन आज का होमवर्क नोट करिए, करना कैसे है आप लोग मुझे इसका आंसर अभी इस लेक्चर के ही एंडिंग में लिख के बताना है। एक फैन है, उसको लिस्ट किया गया है 1500 के ऊपर, ठीक है, और उसके बाद 20% discount दिया है, एसपी निकल आएगी। उसके बाद उसने बोला कि और कितना discount वो उसको दे ताकि जो कस्टमर है वो नेट प्राइस 1104 में बेचे। तो ये थोड़ा सा वापस से वर्डिंग में घुमाया है और ये आ गया आपका होमवर्क। और ये थे आपके discount के जितने क्वेश्चंस बनते हैं उन टाइप्स को हम लोगों ने आज इस सिंगल लेक्चर में डिस्कस किया है। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये सारे जितने भी हम लोग लेक्चर्स दे रहे हैं, क्वांट, रीजनिंग, हर एक का एक सिस्टमेटिक वे में चाहिए तो आपको TRIPLE S ऐप पे डाउनलोड करके आपको हमारी एक वहाँ पे कोर्सेज मिल जाएंगे। जैसे कि VLW के कोर्स में आपके सिलेबस में है तो उसमें आपको ये सारी चीज़ें एक सिस्टमेटिक वे में मिल जाएंगी। उसमें पाँच सौ रुपये में ही आपको Video Lectures, Mock Test, Notes, PDF, sectional test, topic test, हर एक चीज़ जो आपको प्रोवाइड हो रही है, जो कि कोचिंग मार्केट रेट में तीस हज़ार रुपये की हम आपको पाँच सौ रुपये में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप लोग इसको ले सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हमारा डिस्काउंट भी खत्म। अगले चैप्टर में हम लोग करेंगे पार्टनरशिप बिजनेस के ऊपर क्वेश्चंस और फिर परसेंटेज के ऊपर, और ये आपका एक जो अपर पार्ट है मैथ का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, ये भी हमारा खत्म हो जाएगा, जिसको हम अरिथमेटिक भी कहते हैं। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते आज के लिए फिर दीजिए इजाजत, कल मिलेंगे नए लेक्चर के साथ। अब आप लोग कहीं से भी क्वेश्चंस को उठा के प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट आ रहा है, प्रॉब्लम आ रही है, आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे उसको पोस्ट कर सकते हैं। फेसबुक ग्रुप का नाम है triple S StudyPlan Strategy Success। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। Bye, take care, all the best.